जो चीन की population के बराबर है उसको तकरीबन बाईपास कर जाएंगे। हम लेकिन 2023 में हम सिंगल लार्जेस्ट कंट्री बन जाएंगे, दुनिया की सबसे बड़ी आबादी वाली। तो हमारे रिसोर्सेज तो नहीं बढ़ रहे, हमारी ज़मीन नहीं बढ़ रही है, पब्लिक सेक्टर में जॉब्स कम होते जा रहे हैं।
नहीं। जी।
हमने अगर population कंट्रोल पे के लिए पॉलिसी ना बनाई अभी तो फिर हमारे हाथ कुछ आएगा। जब भी population ग्रोथ के कंट्रोल की बात होती है तो हमारे पॉलिटिशियन और हमारे गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग इसको एक मजहबी मुद्दा बना देते हैं और इसको टालने के लिए मुसलमानों के कंधे पे बंदूक आप रख देते हैं। एक इंसान की ज़िंदगी का मकसद सिर्फ कमाना, खाना और बच्चे पैदा करना नहीं होता है। तो ये जो रोबोटिक लाइफ स्टाइल है, ये तो एनिमल लाइफ स्टाइल है ना, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। वोट को कंट्रोल करने के लिए इस किस्म के लोगों के बयानात क्या क्या मुनासिब है? क्या ये सीरियस है? क्या भगोड़ा नहीं कहेंगे, मफरूर कह देंगे, आंदोलन जीवी है तो हम कह देंगे तहरीकी मिजाज के लोग हैं। अभी जून के महीने में सवा करोड़ जॉब्स कम हुए हैं। सारी दुनिया की इकोनॉमी करेंसी डाउन हो रही है, इसलिए हमारी भी हो रही, ओके, लेकिन उनकी इकोनॉमिक कंडीशंस और भारत की इकोनॉमिक कंडीशन, भारत का जीडीपी और उनका जीडीपी, भारत की population उनकी population.
आदाब, मैं बाबर और आप देख रहे हैं Super News 24। और आज हमारे साथ बातचीत करने के लिए Tasleem Rehmani जी मौजूद हैं। इनसे बात करेंगे Yogi ने जिस तरीके से एक बयान दिया है कि एक ही तबके की जनसंख्या अगर बढ़ती है तो उससे देश में अराजकता फैलती है, इस पर क्या सोचते हैं, आइए बात करते हैं। पहले तो सर बहुत बहुत स्वागत है हमारे चैनल।
शुक्रिया, शुक्रिया बहुत।
क्या सोचते हैं सर Yogi जी के इस बयान?
देखिए, भारत में जनसंख्या बहुत बड़ा एक मसला है।
जी।
अगर स्टैटिस्टिक्स देखें तो आज की तारीख़ में हम 141 करोड़ का देश हैं। 2023 में हम 150 करोड़ हो जाएंगे, जो चीन की population के बराबर है, उसको तकरीबन बाईपास कर जाएंगे।
जी। हम्म। हम्म।
हम एरिया के एतबार से सेवेंथ लार्जेस्ट कंट्री हैं दुनिया की, और population के एतबार से आज दूसरी लार्जेस्ट कंट्री हैं आफ्टर चाइना।
हम्म। हम्म।
लेकिन 2023 में हम सिंगल लार्जेस्ट कंट्री बन जाएंगे, दुनिया की सबसे बड़ी आबादी वाली।
हम्म।
तो हमारे रिसोर्सेज तो नहीं बढ़ रहे, हमारी ज़मीन नहीं बढ़ रही है।
नहीं। जी।
हमारे यहाँ पानी पीने के लिए 70% लोगों को पीने के लायक पानी अवेलेबल नहीं है।
हम्म।
हमारे यहाँ जो खेती की ज़मीन है वो कम होती जा रही है, इसलिए कि शहरीकरण बहुत तेज़ हो रहा है, तो खुराक की कमी भी आने लगेगी।
हम्म। हम्म।
उसके बाद इलेक्ट्रिसिटी अभी तक भी तमाम शहर गांवों में पहुंचाने का दावा है सरकार का, लेकिन 24 घंटे तो नहीं मिल रही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
इंडस्ट्री बंद होती चली जा रही है।
जी।
आ, जो जॉब्स हैं प्राइवेट जॉब्स भी कम हो रहे हैं, जो सरकारी नौकरियां हैं, अब आप देखिए अग्निपथ को लेके 4 साल के लिए सिर्फ अब फौज की नौकरी, जो सबसे बड़ी नौकरी सब बाइज़्ज़त बावक़ार नौकरी, वो सिर्फ 4 साल के लिए दे रहे हैं।
जी।
50 साल की उम्र से ज़्यादा के लोगों के लिए यूपी सरकार का प्रपोजल यह है कि वो उनको जो बड़े सरकारी अफसरान हैं उनको भी हटा देगी।
जी।
यूनिवर्सिटियों में अब कॉन्ट्रैक्ट पे लोग रखे जा रहे हैं, परमानेंट नहीं रखे जा रहे।
का मतलब है कि जो पब्लिक सेक्टर है पब्लिक सेक्टर में जॉब्स कम होते जा रहे हैं और जो आबादी है हमारी है इसका 60 परसेंट आबादी थर्टी इयर्स तक की है। इस एतबार से दुनिया का सबसे जवान देश भारत है। और इसमें अगर ये 60 परसेंट है तो जॉब सीकर्स की जो तादाद है वो तकरीबन 70 करोड़ लोगों की है। कहाँ से वो जॉब आएँगे? तो इस एतबार से ये एक इतना बड़ा इस देश का मुद्दा है कि हमने अगर population कंट्रोल पे के लिए पॉलिसी ना बनाई अभी तो फिर हमारे हाथ कुछ आएगा नहीं बहुत परेशानियाँ होंगी।
तो यानी अब सही ठहरा रहे हैं इसको।
लेकिन मगर इसको जब हम जब भी population ग्रोथ के कंट्रोल की बात होती है तो हमारे पॉलिटिशियन और हमारे गवर्नमेंट में बैठे हुए लोग इसको एक मजहबी मुद्दा बना देते हैं। ये इतना नॉन सीरियस एटीट्यूड है कि जो जिसे मैं कहता हूँ ये देश विरोधी एटीट्यूड है। अब जब आप population की बात करके उसमें वर्ग की बात करते हैं वर्ग विशेष की बात करते हैं इसका मतलब ये है कि आप population को आप सीरियसली नहीं देख रहे हैं। आप देखिए 1976 में इंदिरा गांधी ने जब population पॉलिसी लाई तो उसमें मुसलमानों को टारगेट कर दिया। अभी 2021 में इसी उत्तर प्रदेश के लॉ कमीशन ने population कंट्रोल के लिए बिल ड्राफ्ट करके दिया। सरकार ने उसको नहीं अडॉप्ट किया। वो यही Yogi जी की सरकार ने उस population कंट्रोल की पॉलिसी का अडॉप्ट नहीं किया। उसमें कोई अमेंडमेंट करते उसमें कोई तब्दीली करते अडॉप्ट करते नहीं किया। सेंट्रल गवर्नमेंट bjp आठ साल से बैठी हुई है यहाँ आज तक bjp की सरकार कोई बिल नहीं लाई। bjp के एक मेंबर पार्लियामेंट में प्राइवेट मेंबर बिल पेश किया। उस पर कोई डिस्कशन नहीं हुआ वो बिल लैप्स हो गया। दोबारा फिर उन्होंने पार्लियामेंट में डाला आज तक। तो ये तो भारतीय जनता पार्टी population के इशू को उठाती है तो सिर्फ़ मजहबी मुनाफरत पैदा करने के लिए उठाती है।
यानी खुद के निजी फ़ायदा है इसमें।
निजी फ़ायदा सिर्फ़ मजहबी एक ये चाहते नहीं population कंट्रोल का। चाहते तो सरकार क्यों नहीं बिल लाई? सेंट्रल गवर्नमेंट क्यों नहीं बिल लाई?
जी।
यूपी गवर्नमेंट में जब ड्राफ्ट बिल आ गया तो क्यों नहीं उसको पेश किया? इसका मतलब आप सीरियस नहीं है। सरकार सीरियस नहीं है और इसको टालने के लिए मुसलमानों के कंधे पे बंदूक आप रख देते हैं। जबकि आप साइंटिफिक साइंटिफिक इशू है सोशियोलॉजी का मौजू है ये सियासत या धर्म का मौजू ही नहीं है। आप उसमें जब धर्म को घुसेड़ देते हैं वर्ग विशेष की बात कर देते हैं तो आप उस मुद्दे को डाइल्यूट कर देते हैं एक्चुअली तो ये बहुत ही ज़्यादा मैं समझता हूँ कि एक ख़राब अंदाज है इस चीज़ को पेश करने का। जो population मुसलमानों की है उसको आप देखिए डिक्रीजिंग उसका इम्पैक्ट है। मुस्तकिल कम होती चली जा रही है वो। जो फर्टिलिटी रेट है टोटल फर्टिलिटी रेट किसी वुमेन का वो अब नेशनल फर्टिलिटी रेट के एट पार है। पहले वो ज़्यादा था अभी 0.4 परसेंट वो ज़्यादा है। तो वो फर्टिलिटी रेट ही कम हो रहा है। एजुकेशन जैसे जैसे बढ़ रही है आबादी का के बढ़ाव में बढ़ोतरी में कमी आती चली जा रही है।
जी।
सब देख रहे हैं थर्टी तक ये बिल्कुल इक्वलाइज हो जाएगी।
बिल्कुल।
उसके बाद भी आप कह रहे हैं वर्ग विशेष तो इसका मतलब आपको या तो नॉलेज नहीं है या आप भड़का रहे हैं लोगों को। सीधी।
मोहन भागवत के जो बयान उसको किस तरीके से देखते हैं? कह रहे हैं कि जो बच्चे पैदा करते हैं और खाते हैं वो सिर्फ जानवरों जैसी हरकतें हैं।
देखिए, ये बात अपनी जगह ठीक है कि अगर आप सिर्फ खा रहे हैं, ये बात हम तो दसियों साल से कह रहे हैं, आज की बात नहीं है कि कोई इंसान अगर सिर्फ कमा रहा है, खा रहा है और बच्चे पैदा कर रहा है, तो ये तो एनिमल एक्ट है, इसमें कोई दो राय नहीं है।
जी।
इसका प्रेजेंटेशन कैसे होता है वो एक अलग बात है, लेकिन बात तो ये उसूली तौर पर सही है कि एक इंसान की ज़िंदगी का मकसद सिर्फ कमाना, खाना और बच्चे पैदा करना नहीं होता है। इससे कहीं ज़्यादा बड़े मकासद के लिए एक इंसान पैदा किया है अल्लाह ताला ने, और उसके मकसद में प्रोडक्टिव अपने ही जैसे इंसानों की तरक्की के लिए काम करना, उनके वेल विशर होना, उनके डेवलपमेंट के लिए अपना योगदान देना हर एक इंसान का ये फ़र्ज़ है। और अगर हम ये काम नहीं कर रहे और सिर्फ बच्चे पैदा कर रहे हैं और खाना खा रहे हैं और कमा रहे हैं, तो ये तो एनिमल एक्ट है। हर जानवर भी सुबह को उठता है, अपना दाना दुनका चुनने के लिए कोशिश करता है, जंगलों में जाता है, जहाँ पे जो उसका खाजा है वो खाजा ढूंढता है, खाजा खा लेता है, रात को हो जाती है तो अपनी जैसी मादा के साथ वो सो के और प्रजनन की प्रक्रिया करता है। तो ये यही तो जानवर भी करते हैं। और अगर यही काम इंसान भी कर रहे हैं कि सुबह उठे, नौकरी पे जाए, कारोबार पे जाए, शाम को आए, अच्छा खाए, फिर सोए और बच्चे पैदा कर ले और फिर वही, तो ये जो रोबोटिक लाइफ स्टाइल है, ये तो एनिमल लाइफ स्टाइल है ना, इसमें तो कोई दो राय नहीं है। अगर हमारे ह्यूमन प्रोडक्टिविटी का कोई हमारे अंदर नहीं है, अपने ही जैसे इंसानों के डेवलपमेंट में हमारा कोई कंट्रीब्यूशन नहीं है, तो then how are we can we call as a human? तब तो हम इंसान नहीं रह जाते।
सर ये कानून लाने की बस बात कर रहे हैं, अभी तक ला नहीं रहे हैं, लेकिन ये बात करना, एक तबके पे थोप देना, क्या दूसरे मुद्दे से भटकाने की कोशिश है, साजिश है?
मैं वही तो कह रहा हूँ कि ये जो population का इशू नेशनल इशू है, बहुत सीरियस इशू है। इस पर हमारे इंटेलेक्चुअल्स को, साइंटिस्ट को बैठ के मंथन करना चाहिए, सरकार को कानून लाने चाहिए, उस उन कानून के बारे में लोगों को सीरियसली समझाना चाहिए। मैंने तो ये भी ये डिमांड की है, टेलीविज़न चैनल्स पे बैठ के की है कि जो हमारा health and family welfare ministry है, वो उसके तहत population का कंट्रोल भी आता है। हम हमने ये कहा है कि आप उसको बाइफरकेट कीजिए, उसे हेल्थ एंड फैमिली वेलफेयर से निकाल के population कंट्रोल के लिए एक अलग से मिनिस्ट्री, एक वजारत बनाइए, मंत्रालय कायम कीजिए बाकायदा, उसका कानून। ये सरकार कुछ ना करके हिंदू मुस्लिम में इस मुद्दे को जब बांटती है तो फिर इसका मतलब कि सरकार में जो सरकार के साथ जुड़े हुए वो एलिमेंट है जिनको हिंदू मुस्लिम से मज़ा आता है, वो अभी सरकार के साथ भी नहीं खड़े हुए वो एलिमेंट।
जी जी जी।
बहुत दिलचस्प बात है, वो भी सरकार के साथ नहीं खड़े, वो एलिमेंट इन चीज़ों को प्रमोट करते हैं। और आप देखिए कि 2021 का जो यूपी का लॉ था उसको किसने मुखालफत की? उसकी मुखालफत वीएचपी ने की थी, मुसलमानों ने नहीं की थी, वीएचपी ने की थी।
हम्म हम्म। बिल्कुल। हम्म बिल्कुल।
और तो फिर ये जो एलिमेंट है वो चाहे वो दस बच्चे पैदा करेंगे, बीस बच्चे पैदा करेंगे, वो कौन से एक वो मेंबर पार्लियामेंट हैं, एक उमा भारती जी हैं, एक साध्वी जी हैं, ए, एक और साक्षी महाराज जी हैं, गिरिराज किशोर जी हैं, ये सारे लोग जो बातें करते हैं, क्या वो इस देश में ये population पॉलिसी और इस जो population विस्फोट है, इस विस्फोट को कंट्रोल करने के लिए इस किस्म के लोगों के बयानात क्या क्या मुनासिब है?
जी जी।
क्या ये सीरियस है? क्या ये मुल्क की तरक्की और उसमें विश्व गुरु बनाने के लिए जो population की ग्रोथ आड़े आ रहा है, क्या ये उसको रोकने में सक्षम होंगे? नहीं होंगे। तो ये बयानबाजी बंद करें, सीरियसली एक साइंटिफिक नेशनल इशू को साइंटिफिकली तय करें।
सर, अब तक पार्लियामेंट में कोई भी चर्चा होता था तो एक दूसरे पे आरोप लगाता था या बताया जाता था कि आपकी ये कमी है, खामियाँ कुछ है ऑपोजिशन सरकार को, लेकिन कुछ वर्ड्स अगर 30 से 38 वर्ड्स के करीब करीब वर्ड्स को बोले कि अनपार्लियामेंट्री वर्ड है, ये बोला नहीं जाएगा, जैसे जुमलेबाजी, जैसे ठगी, इस तरह के वर्ड नहीं बोले जाएगा। तो क्या लग रहा बहस हो पाएगी, हेल्दी बहस हो पाएगी?
तो जो जो अल्फाज भारतीय जनता पार्टी के ख़िलाफ़ पॉलिटिकल एरेना में पूरे देश में इस्तेमाल होते रहे हैं, उन अल्फाज को अब अनपार्लियामेंट्री घोषित कर दिया गया है। ये परिहार है या हमला है जमहूरियत के ऊपर कि आप लोगों की आवाज़ें भी बंद कर देना चाहते हैं, मुखालफत वाले जुमले और अल्फाज को भी आप बंद कर देना चाहते हैं, तो कोई बात नहीं है।
हम्म वही कह रहा हूँ।
पार्ले ये अनपार्लियामेंट्री जो अल्फाज हैं, विश्वासघात अनपार्लियामेंट्री है, झूठ अनपार्लियामेंट्री, झूठ तो पहले ही से अनपार्लियामेंट्री वर्ड माना गया है, और आपने जुमला जीवी हो गए और इस तरह के ये जितने तीस बत्तीस
हाँ हाँ बिल्कुल। आंदोलन जी भी तो मोदी जी खुद बोलते हैं वैसे।
हाँ वो, वो आंदोलन जीवी तो चलेगा <laughs> वो तो अब भी चलेगा, वो वो पार्लियामेंट्री नहीं हुआ।
हाँ।
ठीक है, लोग मुतबादिल लफ्ज़ ले आएंगे, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप अगर मुशीर झंझानवी एक बहुत बड़े शायर दिल्ली के थे, उन्होंने शेर पढ़ा था कि मुमकिन है कल ज़बान व कलम पर हों बंदिशें, मुमकिन है कल ज़बान व कलम पर हों बंदिशें, आँखों को गुफ्तगू का सलीका सिखाइए। तो जुमले तो आंखें भी बोल देते हैं, अल्फाज तो आंखों के इशारों से भी अदा हो जाते हैं। कोई आप अगर बत्तीस अल्फाज को आप अगर बैन कर देते हैं तो उसके मुतबादिल वर्ड्स आ जाएंगे, उसमें कोई बड़े ज़बानें भारत की तो कोई छोटी ज़बानें नहीं है।
लेकिन सर एक एक सवाल है कि अगर भगोड़ा है, कोई लेके कुछ भाग रहा है, उसको भगोड़ा ही कहेंगे ना?
हम मफरूर कह देंगे, अब भगोड़ा नहीं कहेंगे, मफरूर कह देंगे, हैं, फ्यूजिटिव कह देंगे, तो क्या करेंगे?
हाँ। हाँ। जी। हम्म। तो वही कह रहा हूँ कि हेल्थ डिस्कशन तो अगर नहीं कहेंगे इस तरह के।
<laughs> नहीं नहीं, हमारे पास देखिए अल्फाज की कोई कमी नहीं है। भारतीय भाषाओं में इतना ज़्यादा असेट्स हैं कि वो हमारे पास शब्दों की कोई कमी नहीं है। आप झूठा नहीं कहेंगे, गलत बयान कह देंगे, दरोगो कह देंगे।
हम्म।
तो आप आइए, आप कह रहे हैं कि आप आ, कौन सा जीवी आंदोलन जीवी है, तो हम कह रहे हैं तहरीकी मिजाज के लोग हैं, तो हमको तो कोई इशू नहीं है।
आंदोलन जीवी हम्म।
आप पार्लियामेंट में जिन अल्फाज को बैन कर रहे हैं आप कर दीजिए, हमारे पास उससे ज़्यादा खूबसूरत और बेहतर अल्फाज मौजूद है।
सर, डॉलर की जिस तरीके से रेट देख रहे हैं, डॉलर के मुकाबले रुपए के जो भाव गिरता जा रहा है, इस पे बात ही नहीं कर रहे हैं।
अस्सी रुपया हुआ
मोदी जी जब प्रधानमंत्री नहीं हुआ करते थे तब कहते थे जिस देश का डॉलर पर रुपया गिरता है उस देश का प्रधानमंत्री का भी चरित्र गिरता है।
तो अब तय कर लें कि चरित्र गिर रहा है या बढ़ रहा है। तो ये तो अस्सी रुपये कभी भी नहीं हुआ, पिछहत्तर अस्सी रुपया हुआ है पिछहत्तर साल में, इस पिछहत्तर साल में अस्सी रुपये के लेवल पे कभी नहीं गिरा।
लेकिन कुछ बोल नहीं रहे हैं।
उनका आर्गूमेंट ये है कि सारी दुनिया में डॉलर के मुकाबले वर्ल्ड करेंसी जो है वो गिरती चली जा रही है, उसमें भारत की भी करेंसी गिर रही है, उनका आर्गूमेंट है।
हाँ, हाँ, हाँ।
लेकिन उस आर्गूमेंट के साथ आप ये देखिए कि हमारी जो अर्थव्यवस्था थी वो हमारी एक पैरेलल इकोनॉमी पे चला करती थी। देखिए, आप मुसलमान आमतौर पर इकोनॉमी पे बात करते नहीं है, करना चाहिए, देश के जो मामले हैं सब पे बात करनी चाहिए मुसलमानों को। तो ये अर्थव्यवस्था जो पैरेलल इकोनॉमी पे चलती थी, इस सरकार ने आके उस पैरेलल इकोनॉमी को सबसे पहले हिट किया है। तो अब पैरेलल इकोनॉमी को मेन स्ट्रीम इकोनॉमी में जब आप ले आए तो जो दुनिया की इकोनॉमी है उससे फिर वो मेन स्ट्रीम की जो फॉर्मल इकोनॉमी है वो मुतासिर होगी। हमारी पैरेलल इकोनॉमी का फ़ायदा ये था, जो प्रणब मुखर्जी साहब ने 96, 98 में कहा था कि जब फॉर्मल इकोनॉमी गिरती है या इफेक्टेड होती है, डिप्रेशन आता है, वर्ल्ड डिप्रेशन होता है, तो हमारी जो पैरेलल इकोनॉमी है वही उस स्क्वीज आउट होके फॉर्मल इकोनॉमी में आके उसको खड़ा कर देती है। ये रीज़न है कि 98 में हमारे हमारे इतने बड़े वर्ल्ड वाइड इकोनॉमिक डिप्रेशन के बावजूद हमारे यहाँ कोई ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा था। इसी तरीके से 2008 में भी हमारे यहाँ कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ा था। लेकिन जब आपने डिमोनेटाइजेशन किया, उसके बाद से जो इकोनॉमिक डाउनफॉल ऑलरेडी मुल्क के अंदर मौजूद है, भाई अभी जून के महीने में सवा करोड़ जॉब्स कम हुए हैं जून के महीने में, और हमारा इन्फ्लेशन बढ़ता चला जा रहा है, कंटिन्यूअस सेवन पॉइंट समथिंग हो गया इन्फ्लेशन, प्राइस राइज कंटिन्यूअस बढ़ रहा है, जॉब कम हो रहे हैं, प्राइस राइज हो रहा है, और इस प्राइस राइज के साथ कुव्वत खरीद एक आम भारतीय नागरिक की कम होती चली जा रही। तो ये चीज़ें, डॉलर अगर बढ़ रहा है और बाकी करेंसी दुनिया की कम हो रही है, तो बाकी करेंसी कंट्रीज का जो इकोनॉमिक स्टेटस है वो ऐसा नहीं है जो जैसा भारत का है, इसलिए उनकी इकोनॉमी पे करेंसी डाउन हो जाने की वजह से कोई फर्क नहीं पड़ता, बट हमारी इकोनॉमी पे करेंसी डाउन होने की वजह से फर्क पड़ता है। तो ये बात अगर हम मान भी लें कि आप कह रहे हैं सारी दुनिया की इकोनॉमी करेंसी डाउन हो रही है इसलिए हमारी भी हो रही, ओके, लेकिन उनकी इकोनॉमिक कंडीशंस और भारत की इकोनॉमिक कंडीशन, भारत का जीडीपी और उनका जीडीपी, भारत की population उनकी population, उससे अगर आप कंपेयर करेंगे तो नुकसान इस करेंसी के डाउन होने का हमारे पूरे देश की अर्थव्यवस्था को होने वाला है।
जी। जी।
ये बात इस, इस लेवल पे भी तो डिस्कस कीजिए।
जी, बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ बात करने के लिए।
शुक्रिया, शुक्रिया।
तो ये थे Tasleem Rehmani साहब, जिनका कहना है कि अनपार्लियामेंट्री वर्ड अगर आप कुछ वर्ड्स को हटा देंगे तो उसके मुकाबले कई और वर्ड्स आ जाएंगे। इनका कहना इस पे भी है कि जिस तरीके से, अ, कानून लाने की बात कर रहे हैं, जनसंख्या नियंत्रण कानून, इसको लाए, देश के लिए लाए, लेकिन सिर्फ बातें ना करे। इस तरह के तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Super News 24। धन्यवाद।
Super News 24 Kolkata, हर कदम सच के साथ।